दिवाल प्लाश्टर करने की आज हम एक नहीं दो नहीं बलकि तीन मसीन्स लेकर आए हैं और तीनों मसीन्स एक सबढ़कर एक हैं जब आप इनकी वर्किंग प्रोसेस देखेंगे तो आप यही कहेंगे कि मान गए सुभंभाई क्या मसीन्स लेकर आए हैं तो सबसे पहले आप प्लाश्टर की फिनिसिंग को एफेक्ट कर सकती है हाला कि ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि यह मसीन सेलिंग के बेस पर लेबलिंग करती है अब जो मिक्षर बनाया गया है उसे यह इसमें डाल दीजिए मिक्षर डालते समय एक चीज़ ध्यान आ रही है आप इसकी स्पीड देख सकते हैं कितने तेजी से लेबलिंग कर रही है क्लाइमिंग करते हुए वैबरेट भी कर रही है इससे दिवाल और मिक्षर की बीच में जो पकड़ है वो काफी मजबूत हो जाती है यदि दिवाल में कोई होल है तो वैबरेशन के कारण वो भी फिल हो जाता है आप इसकी क्लाइमिंग या फिर वैबरेशन स्पीड वगेरा अपने हिसाब से डिजस्ट कर सकते हैं कि आप कितने स्पीड में प्लास्टर करना चाहते हैं नीचे से प्लास्टर करते हुए मसीन उपर पहुच चुकी है और जैसे ही उपर ये प्लास किया गया था उसे यहां से निकाल दीजिए और एक जगा प्लास्टर करने के बाद इसे स्लाइड करके जस्ट इसी के बगर मिले जाना है नीचे इसमें वील लगे हुए हैं इससे मूव करने में काफी असानी हो जाती है इसमें हैड्रोलिक सिस्टम दिया गया है तो इसे उ होता है कि मसीन बिलकुल भी आगे पीछे मूव नहीं करती है अब इसे fix करने के बाद इसमें mixer भरना है जिदना इसके hopper की capacity है उतना ही mixer डाले एक्ष्ट्रा बिलकुल ना डाले operate करने के लिए बहुत वरकर्स की ज़रूत नहीं पड़ेगी सिर्फ दो ही वरकर मशीन ऑपरेट करके पूरे घर की प्लाश्टरिंग कर सकते हैं अब बात यहाँ पर आती है कि भीया इंडियो जो वरकर हैं इनके पास experience होना चाहिए कि नहीं तो देखिए हमारे घर के जो मिस्तरी अफी लेवर होते हैं उनके पास भी लगभग 3-4 साल का experience होता है तब जहां कर वो घर बनाते हैं तो सोचिए इस मसीन को ऑपरेट करने के लिए कम से कम 3 महिने का तो experience होना ही चाहिए लेकिन टेंसर न लीजिए कमपनी के दोरा मसीन ऑपरेट करने से लेके दिवाल fincing करने तक full training भी जाती है इसमें mixture fill करने के बाद बस आपको एक बटन दवाना है उसके बाद आप इसकी working देखिए किस तरह मसीन उपर जाते हुए बिल्कुल दिवाल में plaster कर रही है वैसे आप यहाँ पर count कर सकते हैं कि कितने second में नीचे से लेकर उपर तक plaster हो जाएगा सिर्फ 60 second का समय लगेगा और इसमें plaster होने के साथ साथ finishing भी हो जाएगी जब इसमें mixture खत्म हो जाया तो आप बीच बीच में भी डाल सकते हैं लेकिन थोड़ा साफधानी पूर्बग डालिएगा हलाकि इसमें किसी विदरे का कोई खत्रा नहीं है यह machine बिल्कुल safe और comfortable है इसमें 115 cm का travel लगा हुआ है इससे एक ही बार में 115 cm चोड़ाई में plastering हो रही है यदि इसके thickness की बात की जाए तो इसमें आप 4 mm से लेके 30 mm तक plastering कर सकते हैं यह आपके उपर depend करता है कि आप कितने thickness में plaster करना चाहते हैं जरूरी नहीं है कि दिवाल बिल्कुल straight हो तभी यह machine work करेगी थोड़ा बहुत यह machine अपने हिसाब से भी adjust कर लेती है टॉप में पहुँचकर machine automatically ही बंद हो गई है और यह finishing करते हुए एकदम नीचे आ रही है यदि बात की जाए कितने height तक plaster कर सकती है तो देखे इसमें आप 2.85 मेटर से लेके 5 मेटर की दिवाल plaster कर सकते हैं इसका मतलब यह है कि दिवार चाहे छोटी हो या बड़ी हर एक दिवाल plaster कर पाएंगे मसीन चलाने में 0.75 किलो बाट पावर कंजियूम होगा और इसमें आप सिर्फ 8 घंटे में 400 मेटर स्कॉर दिवाल plaster कर पाएंगे जी हैं बिल्कूल 400 मेटर स्कॉर इसका मतलब यह है कि 20 वाई 20 मेटर की दिवार असानी से plaster हो जाएगी और वो भी सिर्फ 8 घंटे में इस मसीन के द्वारा plaster करने के बाद किसी भी छोटी टूल से इसके वीच में लेवल कर दीजिए और इसके बाद जो fincing हुई है आप इसकी quality देखिए जिस तरह हाथों से plaster किया जाता है सेम उस तरह हुई है या नहीं इसमें सबसे बड़ा फायदय यही है कि कम समय में अच्छी खासी fincing मिल जाती है इस मसीन को चाइना में बनाये गया है यदि इसके price range की बात की जाये तो मसीन लगभग 1.5 लाग के आसपास आती है यह तो fully automatic मसीन है जिसका rate थोड़ा high है यदि आप शाट अप करना चाते हैं तो आप इस cement mortar sprayer मसीन को ले सकते हैं जो की लगभग इसके आधे धाम में आती है यह तरह के sprayer मसीन है जो की कोई normal sprayer नहीं है इसमें cement का mixture spray होता है तो आप जो mixture बनाते हैं उसे दिवार में लगाने के लिए बहुत मेनद करनी पड़ती थी वही पर यह machine काफी बहतरीं काम करती है जो mixture त्यार किया गया है उसे यहाँ hopper में डाल दीचे अभी machine पूरा mixture दिवाल में spray कर देगी यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह mixture इस दिवाल में spray हो रहा है इस्प्रे करने से plastering का काम काफी एसान हो जाता है पहले कि जो worker होते थे वो किसी छोटे tool के माध्यम से पूरा mixture दिवाल में लगाते थे लेकिन इसके आप speed देख सकते हैं कितने तेजी से mixture दिवाल में आ रहा है इसमें 2.2 kilowatt का air pump लगा हुआ है इसके द्वारा आप verticallyly 25 meter की हुचाई तक spray कर सकते हैं और यदि horizontal की बात की जाया तो आप 50 meter की दूरी तक spray कर सकते हैं इसमें जो hopper लगा हुआ है इसकी capacity 20 liter है यानि कि आपको बार बार mixer भरना नहीं पड़ेगा एक ही बार में भर के असानी से plaster कर पाएंगे इससे चलाने के लिए 380 volt और 3 phase connection की ज़रूरत पड़ेगी इसमें 4 kilowatt से लेके 7.5 kilowatt का power motor लगा होता है जो की अलग-अलग model में आता है मसीन का weight बहुत नहीं है सिर्फ 300 kilogram के आसपास है और इसके नीचे wheel भी लगे हुए है जिससे की move करने में काफी असानी हो जाएगी मसीन के साथ साथ एक साल की warranty भी दी जाती है तो आपको टेंसल लेनी की जरूरत थे बिल्कुल है ही नहीं इसको चाइना में बनाया किया है कि इसके capacity की बात की जाए तो इसमें आप लगबग 8 घंटे में 800 meter square area में plaster कर पाएंगे यह जो spray हो रहा है आप इसकी speed देख सकते हैं कितने तेजी से cement mixer दिवाल में आ रहा है आप किसी भी छोटे tool के use करके इसकी finishing दिवाल में कर पाएंगे क्योंकि main काम होता है mixer को दिवाल में लगाना और इसी काम को यह machine काफी असान बना रही है वैसे बताईए क्या कहना चाहेंगे इस machine के बारे में हमने आपको बहुत सारी food machines दिखा डाली लेकिन हमने कहा कि life में तीनी चीज़ important है खाना, कपड़ा, मकान तो खाना, कपड़ा तो हो गया अब आता है मकान और यही मकान बनाने के लिए हम जो तीसरी compact और full automatic machine लेकर आए हैं वो है यह compact plastering machine तो इसे यहां fix करने के बाद जैसे यह बटन दवाते हैं तो जो mixer spray किया गया था वहाँ पर यह machine काफी speed में fincing कर देती है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने बहतरीन quality में plaster हो रहा है और इसकी जो fincing है वो भी काफी गजब की है ऐसा बिल्कुल नहीं है कि कहीं पर miss हो गया है या फिर आगे पीछे हो गया है machine बिल्कुल exact thickness में plaster करती है यह इसू बिल्कुल नहीं आएगा कि कहीं पर plaster मोटा हो गया है या फिर कहीं पर पतला हो गया है बस नीचे size देखकर आपको एक बार बटन दवाना रहेगा और उसके बाद कितने बहतरीन quality में plaster होगी आप तो देखी रहे हैं machine पूरे तरीके से move हो जाती है तो आपको बार बार assemble या फिर डेassemble करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बस एक जगे plaster हो गया तो इसके बगल में move करिए और ये plaster होना start हो गया इसमें आप height भी fix कर सकते हैं कि आप कितने height में plaster करना चाहते हैं और इसके आगे machine बिल्कुल भी plaster नहीं करेगी आप चाहें तो इसकी speed भी अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं कि आप कितने speed में plaster करना चाहते हैं वैसे normal speed रखें तो finishing काफी जबर जस आती है देखे यह सब भी machines चाइना में manufacture की गई है यदि आप लेना चाहते हैं तो नीचे description में हमने इनके official website के link दे दिया है आप visit करके information लेने के साथ साथ machine import भी करवा सकते हैं इसके द्वारा जो plaster किया जा रहा है इसके quality कैसी है बताईए सिर्फ plaster machine ही नहीं एक बार आप हमारे channel new tech इंडिया में visit करके पहले की वीडियोस को देखिए क्योंकि पूरे इंडिया जानता है कि यहां पर चाहे बात की जाए घर कपड़ा मकान बनाने की या पैसा हर एक एक चीज बनाने की आटोमेटिक मसें से वालेवल है जब आप इन मसेंस को द्वारा बिजनस करेंगे तो आप असानी से पैसा भी बना पाएंगे तो स्क्रीन में दिख रहे लोगों में क्लिक करके चानल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए देखिए भूलिएगा नहीं और यह सभी मसेंस आपके बिजनस में दस गुना ग्रोध देने वाली है यह मैं सोचिए कि वीडियो खत्म हो गई है अभी मिलता हूं स्क्रीन में द यह हुआ धो में क्जिए। यह हुआए को यह हुआ एग।